हेलो दोस्तों, welcome back to garage official. मेरा नाम है ऋषभ और आप सभी लोगों के लेकर आया हूँ एक ऐसे वीडियो के ऊपर हम बात करने वाले हैं जहाँ पर बहुत सारे स्पेकुलेशंस एंड वीडियोस आ रहे थे यूट्यूब पर एंड काफ़ी सारे वेबसाइट्स क्लेम कर रहे थे कि Bajaj Pulsar R S one twenty five launch हो सकती है। अब ये क्या खबर सच में सही है या फिर ये सिर्फ रूमर्स है, इसी के बारे में जानेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले मैं क्लैरिफाई कर दूं, ये जो बाइक होने वाली है Bajaj Pulsar R S one twenty five, इसके ऊपर कोई भी ब्रांड की तरफ से न्यूज़ नहीं आई है, कोई भी आर्टिकल्स नहीं आए हैं, एक जस्ट अ रूमर जो आपको इंटरनेट पर यूट्यूब पर देखने को मिल सकता है। अब आपने काफ़ी सारे वीडियोस देखे होंगे, बहुत सारे चैनल्स बोल रहे थे कि इस पर आ, ये बारे में कि ये बाइक जल्द ही इंडियन मार्केट में आ सकती है, 2022 में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। तो इसी के बारे में जानेंगे क्या ये न्यूज़ सच में सही है या फिर ये ऐसी ही हवा उड़ाया हुआ है इस बात का। सबसे पहले बात करूँ तो Bajaj Pulsar R S two hundred जो है, ये एक प्रीमियम सेगमेंट की बाइक है, ये एक फुल्ली फेड बाइक का डिज़ाइन इसको दिया गया है एंड काफ़ी महंगी बाइक हो जाती है एंड काफ़ी लोग इसे अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। अब आप सभी लोगों को ये भी पता होगा कि bajaj की पल्सर एन एस टू हंड्रेड आती है, उसी का डिग्रेडेड वर्जन 125 भी इंडियन मार्केट में देखने को मिलता है। सो 125 सीसी की सेगमेंट में ऑलरेडी bajaj के पास बाइक है। सो अगर bajaj लानी भी चाहती है rs 125 तो उनके पास ऑलरेडी एक इंजन अवेलेबल है, उसी को वो कंटिन्यू करके Bajaj Pulsar R S one twenty five भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, जो एक बहुत अच्छी चीज़ हो सकती है इन अपकमिंग फ्यूचर। अब बहुत लोगों को आर एस का डिज़ाइन पसंद आता है, किसी किसी को नहीं आता है। अगर पसंद आता भी है वो बाइक तो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली हो जाती है, हर कोई उसे अफोर्ड नहीं कर पाता है। इस वजह से अगर bajaj इंट्रोड्यूस करना भी चाहती है Bajaj Pulsar R S one twenty five तो वो एक बहुत ही बढ़िया चॉइस हो सकती है फॉर those people जिनको एक फुल्ली फेड लुक चाहिए था with a very low price segment, जहां पर ये बाइक की प्राइस लगभग आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 1,40,000 के आसपास हो सकती है। तो आप डेफिनेटली ये चीज़ ध्यान में लेके चल सकते हो कि आने वाले समय में शायद से bajaj इसे इंट्रोड्यूस कर सके, एक अच्छा सेगमेंट ऑफ पीपल अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकती है, क्योंकि ये सेगमेंट में बहुत ही कम बाइक्स है जो फुल्ली फैट डिज़ाइन के साथ में 125 सीसी का इंजन प्रोवाइड करते हैं। ऑलरेडी के टी एम की आर सी 125 आती है एंड दूसरे ज़्यादा बाइक्स है भी नहीं। वहाँ पे यामाहा की जो आर वन फाइव है वो वन फिफ्टी सी सी के सेगमेंट में आती है एंड काफ़ी ज़्यादा ये बाइक्स कॉस्टली हो जाती है। सो अगर आपको एक फुल्ली फेड बाइक चाहिए इन 125 सीसी के सेगमेंट में with the lower price segment, तो यहाँ पे bajaj डेफिनेटली इंट्रोड्यूस करेगी तो एक अच्छी चॉइस बन जाएगी। बट अभी तक कोई भी क्लेम जो कर रहे हैं यूट्यूब पे या फिर आर्टिकल्स जो आपको वेबसाइट्स पे देखने को मिल रहे हैं, अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन ब्रांड की तरफ से नहीं आई है। एंड आप ये मान के चले कि ये जल्दी आएगी भी नहीं, क्योंकि अभी ऑलरेडी bajaj दूसरे चीज़ों पे काम कर रहा है। अभी bajaj अपने पल्सर सेगमेंट को ही अपडेट करने वाला है, क्योंकि उन्होंने हाल ही में F two fifty and N two fifty launch कर दिया था, जो ट्यूबलर चैसी, नई चैसी यूज़ की है, नए इंजन यूज़ की है एंड bajaj ने कहा था उनके लॉन्च इवेंट पे कि वो आने वाले समय में सारे bajaj में जो पल्सर सीरीज है उसे अपडेट करने वाले हैं। तो आप ये ज़रूर एक्सपेक्ट कर सकते हो कि पहले जो एग्जिस्टिंग पल्सर है उसे अपडेट दिया जाएगा, उसी के बाद आर एस लाया जा सकता है। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अगर लॉन्च करना भी चाहती है ब्रांड तो 2022 के एंड में या फिर 2023 में ही इसे इंट्रोड्यूस किया जाएगा। अभी तो कोई भी हमें आशा या फिर कोई भी ऐसे संभावना नहीं लग रही है कि ये बाइक आएगी। अगर आती है तो ये लोअर प्राइस सेगमेंट पे आएगी, इसमें फीचर्स थोड़े कम दिए जाएंगे कंपेयरिंग आर एस 200। इस बाइक में ए बी एस आपको देखने को नहीं मिलेगा अगर ये लॉन्च होती है तो। ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी और आप सोच रहे हो कि मैं वेट कर लूँ इस बाइक के बारे में अगर ये जल्दी लॉन्च हो गई तो, बट अभी कोई भी ऐसे स्पेकुलेशन जो आ रहे हैं नहीं आने वाली है जल्दी। आपको वेट करना पड़ेगा बहुत समय के लिए, या फिर आप दूसरे बाइक्स को ऑप्ट कर सकते हो जो 125 सीसी के सेगमेंट में बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है। खुद bajaj के पास ही एन एस 125 अवेलेबल है, वो भी बाइक आप ले सकते हो, बहुत बढ़िया बाइक है, you can definitely go for that bike also. चलिए दोस्तों, आज का वीडियो यही समाप्त करेंगे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इस तरीके की कुछ भी डाउट्स होंगे आप डेफिनेटली मुझसे पूछ सकते हो। एंड जो चैनल्स क्लेम कर रहे हैं कि बाइक जल्दी लॉन्च हो जाएगी, क्लिक बेट करना चाह रहे हैं, उस पर ध्यान मत दीजिए। यहाँ पर आपको क्लियर इन्फॉर्मेशन I hope अब मिल गई होगी। चलिए दोस्तों, टेक केयर, राइड सेफ।